Hello everyone, today we will solve from question number four of exercise eight C class seven I C S E board. और हम I C S E board के सेलिना पब्लिशर के आर के बंसल राइटर की जो बुक है उसको सॉल्व कर रहे हैं। इससे पहले चैप्टर वन से लेके एक्सरसाइज एट बी तक के सभी क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं और एट सी के वन टू थ्री उन सभी वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर इससे पहले आपको किसी भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आप वहां नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं। Now question four is what number first second third fourth fifth six, there are six part. हमें नंबर फाइंड करना है। फर्स्ट कंडीशन दे रखी है when increase by ten percent becomes eighty eight. मतलब क्या है, कोई भी नंबर है टेन परसेंट इंक्रीज होने के बाद, यानी कि बढ़कर टेन परसेंट बढ़ने के बाद अट्ठासी हो जाता है, तो वो नंबर ओरिजिनल नंबर हमें फाइंड करना है। इसी तरह सेकंड में भी इंक्रीज है, थर्ड फोर्थ में डिक्रीज है। When decrease by fifteen percent becomes one seventy, कोई नंबर था फिफ्टीन परसेंट कम हो गया, कम होने के बाद वो वन सेवेंटी हो गया, तो ओरिजिनल नंबर क्या था, यानी कि कम होने से पहले जो नंबर था वो क्या था, ये सब फाइंड करना है। चलिए करते हैं फर्स्ट पार्ट। चलिए करते हैं फर्स्ट पार्ट। तो हमें ओरिजिनल नंबर नहीं मालूम तो हम मान लेते हैं पहले, let original number be x, या नंबर इक्वल किसके, एक्स के। अब फर्स्ट पार्ट में क्या कर रहा था, इंक्रीज बाई टेन परसेंट, ये टेन परसेंट इंक्रीज हो रहा है, तो पहले आप टेन परसेंट ऑफ एक्स निकालो, यानी कि इंक्रीज कितना हो रहा है। टेन परसेंट ऑफ एक्स क्या होगा, ten into x upon hundred, zero से जीरो कैंसिल, तो एक्स अपॉन टेन इंक्रीज हो गया। तो इंक्रीजेस इन नंबर कितना हुआ, इंक्रीजिंग इन नंबर कितना, एक्स अपॉन टेन। तो एक्स था, एक्स अपॉन टेन बढ़ गया। एग्जाम्पल के लिए मैं समझाऊं, कोई नंबर फाइव था, दो बढ़ गया, तो अब कितना हो गया, फाइव प्लस टू बढ़कर सेवन ही तो हो गया। तो अब नंबर बढ़कर कितना हो जाएगा, x plus x upon ten. तो आफ्टर इंक्रीजिंग नंबर is क्या होगा, ओरिजिनल नंबर प्लस जितना इंक्रीज हो गया, एक्स अपॉन टेन इंक्रीज हो गया। इसको सॉल्व कर लें, एक्स का मतलब एक्स अपॉन वन, अच्छे से जानते हैं आप, वन और टेन का एल सी एम टेन, वन का डिवाइड टेन में ten times, ten into x ten x plus ten का डिवाइड टेन वन में और one into x one x, तो ten x plus one x कितना होगा, इलेवन एक्स अपॉन टेन। तो बढ़ने के बाद नंबर हो गया इलेवन एक्स अपॉन टेन। अब यहां हमें दे रखा है क्वेश्चन में, तो जिससे हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या था, when increase by ten percent becomes eighty eight, ये किसके इक्वल हो जाता है एट्टी एट, यानी कि इलेवन एक्स अपॉन टेन किसके इक्वल है एट्टी एट के।
ओके, तो इससे x निकालो तो x is equal वही क्रॉस मल्टीपल, टेन ऊपर होगा मल्टीपल और इलेवन आ जाएगा अपॉन में, तो eighty eight into ten upon eleven, eleven one जा इलेवन एट जा एट्टी एट, तो x is eighty. तो ये आपका आंसर आ गया। नंबर हमने x ही तो माना था, तो original number is eighty, original number is eighty, इसका आंसर हो गया। ओके, अब इसी क्वेश्चन को मैं एक दूसरे मेथड से करता हूं, उसमें क्या है थोड़ा शॉर्ट है, इससे थोड़ा जल्दी हो जाएगा। इसमें देखो यहां से स्टार्ट हुआ क्वेश्चन और ये चलते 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 यहां जाके एंड हुआ। दूसरा मेथड देखिए, और दूसरा method, let number, original number से मतलब है ना, number is equal x, original और लिख लेना आप, let original number be x। अब ये इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा, दो ही काम होंगे, या तो नंबर बढ़ेगा या छोटा कम होगा। बढ़ेगा तो कितना परसेंट बढ़ रहा है इस क्वेश्चन में, टेन परसेंट बढ़ रहा है, तो परसेंटेज में मतलब क्या होता है, हंड्रेड में हंड्रेड में टेन बढ़ रहा है, तो हंड्रेड में टेन बढ़ रहा है। अगर नंबर हंड्रेड था तो कितना हो जाएगा, टेन बढ़ रहा है, जितने परसेंट इंक्रीज हो रहा है हंड्रेड में उतना परसेंट, सॉरी प्लस कर दो तो कितना आएगा वन हंड्रेड टेन। अगर डिक्रीज हो रहा होता है, जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन में फिफ्टीन परसेंट डिक्रीज है तो डिक्रीज में माइनस कर दो एट्टी फाइव परसेंट, तो यानी कि बढ़ने के बाद नंबर क्या हो जाएगा, वन हंड्रेड टेन परसेंट हो जाएगा ओरिजिनल नंबर का। तो क्या लिखेंगे यहां, लिखोगे आफ्टर इंक्रीजिंग टेन परसेंट या after ten percent increasing, ten percent आप पहले भी लिख सकते हो, after ten percent increasing number, आगे लिख देना, यहां स्पेस नहीं है तो मैं नीचे लिख रहा हूं, नंबर will be hundred में टेन जोड़ दो कितना होगा, one hundred ten, one hundred ten percent of original number. तो जो नंबर होगा अब ओरिजिनल का वन हंड्रेड टेन परसेंट हो जाएगा, one hundred ten percent of original number, यानी कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अब क्या हो गया, one hundred ten percent of original number x है, ये इक्वल होगा, वो हमें दे रखा है किसके, एट्टी एट के। ठीक है, यहां से स्टार्ट हुआ, देखो अब हो गया one hundred ten percent of x क्या होता है, one hundred ten into x upon hundred equal किसके, एट्टी एट के। जीरो से जीरो कैंसिल कर सकते हैं आप यहाँ, तो x की वैल्यू निकलाई, x is eighty eight into ten upon eleven, eleven one जा इलेवन एट जा, तो x is equal to ten eight जा एट्टी, तो हो गया सॉल्व। तो original number is eighty, eight zero eighty.
Original number is page में गया भाई एट्टी। ओके, ये आंसर है। Now second part, and second part is when increase by fifteen, one five fifteen, fifteen percent becomes two thirty. तो वही करें, सबसे पहले तो हमें एज्यूम करना है let original number be x, ये तो हर क्वेश्चन में लिखना है, चाहे इंक्रीज हो चाहे डिक्रीज हो। Let original number is equal x। अब ये फिफ्टीन परसेंट इंक्रीज हो रहा है, वन फाइव फिफ्टीन, तो कितना आ जाएगा ओरिजिनल का one hundred, fifteen hundred plus fifteen है ना, तो लिखो after fifteen percent increasing number will be, अब इंक्रीज हो रहा है तो हंड्रेड में फिफ्टीन प्लस कर दो, हंड्रेड प्लस फिफ्टीन कितना हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन परसेंट किसके, ऑफ ओरिजिनल नंबर। तो बस according to question one hundred fifteen percent of original number को हमने एक्स माना था, यानी कि ऑफ एक्स, और ये बढ़कर कितना हो गया ये दे रखा है क्वेश्चन में टू हंड्रेड थर्टी, यानी कि किसके इक्वल होगा two thirty. One hundred fifty percent of x क्या होता है one hundred fifteen into x upon hundred is equal to thirty. Okay, तो क्रॉस मल्टीपल करके हम सोल्व कर लेंगे। तो value of x will be two thirty into hundred upon one hundred fifteen. One hundred fifteen one जा, वन हंड्रेड फिफ्टीन टू जा, टू थर्टी होते हैं। तो मल्टीपल कर दिया हंड्रेड का टू में, तो कितना आ गया two into hundred two hundred. तो original number is two hundred. Okay, जिससे आपको इजी लगे, जो ज्यादा आपको अच्छा लगता हो आप उस मेथड से करना। अब मैं थर्ड पार्ट फिर जो पहले जो मेथड से करता था एक्स मान के अलग करके करता हूं, और उसका फोर्थ पार्ट इसी मेथड से डायरेक्ट करता हूं। Okay, now third part, now third part of question number four, when decrease by क्या number, when decrease by fifteen percent becomes one seventy. Okay, चलिए करते हैं। तो थर्ड पार्ट में भी हमने मान लिया let original number is x. Okay, अभी कितना परसेंट डिक्रीज हो रहा था थर्ड पार्ट में फिफ्टीन, वन फाइव फिफ्टीन, तो फिफ्टीन परसेंट डिक्रीजिंग कितना हो गया तो इसका फिफ्टीन परसेंट निकालना है, फिफ्टीन परसेंट ऑफ एक्स। अब फर्स्ट पार्ट की तरफ टुकड़ों में बिल्कुल डिटेल में है ना, तो क्या हो जिससे कि आपको दोनों मेथड अच्छे से आ जाए। फिफ्टीन परसेंट ऑफ एक्स क्या होगा, fifteen into x upon hundred. आप कैंसिल करना चाहें कैंसिल कर सकते हैं, फाइव से हंड्रेड ट्वेंटी बार, फाइव से थ्री बार, तो क्या हो गया three x upon twenty. X था इतना कम हो गया, मान लो पंद्रह थे, कोई नंबर पंद्रह था, थ्री कम हो गया, तो अब रह क्या गया डिक्रीजिंग के बाद फिफ्टीन माइनस थ्री ट्वेल्व, तो अब ये नंबर कितना रह जाएगा, x था इतना कम हो गया, तो x में से इसको हम सब्ट्रैक्ट कर दें। तो according to question origin number था x, इसमें से थर्टीन परसेंट निकल सॉरी फिफ्टीन परसेंट निकल के आया इसका थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी, इसको माइनस कर दिया तो कम होने के बाद वो क्वेश्चन में दे रखा है बिकम्स वन हंड्रेड सेवेंटी, ये हो जाता वन सेवेंटी। तो ये इसकी वैल्यू किसके इक्वल होगी वन सेवेंटी के। यहां पर x का मतलब x upon one, one और ट्वेंटी का एल सी एम ट्वेंटी, one का डिवाइड ट्वेंटी में ट्वेंटी टाइम्स किया, twenty into x, twenty x, twenty का ट्वेंटी वन और वन का थ्री में करेंगे three x is one seventy. Okay, twenty में से थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सेवनटीन एक्स बचा, twenty x minus three x seventeen x आ गया, अपॉन ट्वेंटी is one seventy. तो क्रॉस मल्टीपल करके x की वैल्यू आ जाएगी वन सेवेंटी इंटू ट्वेंटी का मल्टीपल होगा वन सेवेंटी में, डिवाइडेड बाई सेवेंटी आएगा अपॉन में आएगा ना, तो सेवनटीन से वन सेवेंटी कैंसिल हो जाएगा टेन टाइम्स और ट्वेंटी टेन जा टू हंड्रेड, इसका भी आंसर टू हंड्रेड आया, ऊपर भी शायद टू हंड्रेड आया था, हाँ। तो original number is two hundred, ये आंसर हो गया थर्ड पार्ट का कि original number is equal two hundred. Okay, now next fourth part. Fourth part is when decrease by forty percent becomes four eighty. कोई नंबर फोर्टी परसेंट कम हो जाता है तो कम होने के बाद उसकी वैल्यू आती है फोर एट्टी, तो हमें वो नंबर फाइंड करना है। चलिए करते हैं। Let original number be x, कितना फोर्टी परसेंट कम हो रहा है फोर जीरो, तो after forty percent decreasing number will be कितना हो जाएगा, हंड्रेड में से फोर्टी माइनस करेंगे कितना रह गया सिक्सटी, तो जो नंबर है सिक्सटी परसेंट रहेगा। Number will be sixty percent of original number. अब जो नंबर होगा ओरिजिनल का सिक्सटी परसेंट रह जाएगा और वो हमें दे रखा है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कम होने के बाद यानी कि sixty percent of original number x है, ये किसके इक्वल दे रखा है, ये दे रखा था मैं four eighty, four hundred eighty.
तो सॉल्व करो, सिक्सटी परसेंट ऑफ एक्स क्या होता है, sixty into x upon hundred, ये इक्वल है फोर एट्टी के। जीरो से ये जीरो कैंसिल हो गया, तो x की वैल्यू क्या आ गई, क्रॉस मल्टीपल करके x find कर सकते हैं हम। Value of x will be one forty sorry four eighty into ten का मल्टीपल होगा, टेन अपॉन में सिक्स आ जाएगा, सिक्स, सिक्स से ये एट बार कैंसिल, सिक्स एक जा फोर्टी एट जीरो, एट्टी टेन जा एट हंड्रेड। ये x की वैल्यू आपकी फाइंड हो गई। x क्या था, ओरिजिनल नंबर, तो ये आंसर हो गया original number is eight hundred. Okay, now fifth part, now fifth, ओहो क्यों हिला भाई, now fifth part, when increase by hundred percent becomes hundred, hundred का हंड्रेड परसेंट यानी फिफ्टी आंसर आ जाएगा, पता नहीं हंड्रेड परसेंट का जितना था उतना ही बढ़ गया, तो बढ़कर हो गया हंड्रेड, तो यानी कि इसका हाफ कर दो, अगर ओरिजिनल पूछे तो फिफ्टी हो गया, फिफ्टी का फिफ्टी हंड्रेड परसेंट फिफ्टी दोगा, फिफ्टी प्लस फिफ्टी हंड्रेड, तो आंसर इसका आएगा फिफ्टी। चलिए करेंगे कैसे वो करते हैं। तो सबसे पहले तो हम एज्यूम कर लें, तो हमने मान लेते हैं लेट ओरिजिनल नंबर इक्वल है एक्स के, हंड्रेड परसेंट इंक्रीमेंट हो रहा है, सॉरी इंक्रीज हो रहा है ना, इंक्रीज बाय हंड्रेड परसेंट, तो after hundred percent increases number will be, अब हंड्रेड में हंड्रेड करेंगे क्या आएगा टू हंड्रेड, तो अब टू हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, two hundred percent of original number, यानी कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या हुआ, जो हमने ओरिजिनल नंबर एक्स माना है उसका टू हंड्रेड परसेंट, यानी कि two hundred percent of x किसके इक्वल हो जाएगा, जो हमें दे रखा है कि बिकम्स हंड्रेड, बढ़कर हंड्रेड हो जाता है। तो two hundred percent of x क्या होगा, two hundred into x upon hundred is equal hundred, two zero से टू जीरो कैंसिल, तो x की वैल्यू क्या आ गई, x is equal hundred upon two, two से हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा फिफ्टी टाइम्स, ये कुछ नहीं है, केवल फिफ्टी है, ये कुछ नहीं है ना फिफ्टी, तो ओरिजिनल नंबर कितना हो गया, आंसर आ गया फिफ्टी। तो original number is equal fifty. Okay, now last part, six part. Now six part is when decrease by fifty, five zero, fifty percent becomes fifty. Let Original number is x, तो after decreasing fifty five zero fifty percent number will be कितना रह जाएगा, हंड्रेड में से फिफ्टी माइनस करो फिफ्टी रहेगा, तो number will be fifty percent of original number, fifty percent of original number. तो according to question fifty percent of original number वो हमने माना x, और ये बिकम्स कितना होगा फिफ्टी, यानी कि fifty percent of x equal हो गया फिफ्टी के, तो हंड्रेड आंसर आ जाएगा इसका। फिफ्टी परसेंट ऑफ एक्स क्या होता है, fifty into x upon hundred is equal fifty. तो value of x is fifty cross multiple into hundred और अपॉन में ये फिफ्टी अपॉन में आ जाएगा, फिफ्टी से फिफ्टी वन टाइम्स करने से वन इंटू हंड्रेड करेंगे तो हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू आ गई हंड्रेड। एक्स क्या था, ओरिजिनल नंबर, तो आंसर आ गया कि original number is equal hundred. तो ये क्वेश्चन नंबर फोर आपका कंप्लीट हुआ। Now next question five, and the question five is the price of a car is lower, lower मतलब डिक्रीज, डिक्रीज बाई है ना twenty percent to forty thousand, यानी कि जो प्राइस था ट्वेंटी परसेंट कम होकर फोर्टी थाउजेंड रह गया। तो what was the original price, also find the reduction in price, और प्राइस में कितने रुपए कम हुए ये भी हमें फाइंड करना है। चलिए करते हैं। तो सबसे पहले तो हम एज्यूम कर लें, let original price of car rupee x, हमने मान लिया कार का जो ओरिजिनल प्राइस था एक्स रुपीज था, ट्वेंटी परसेंट डिक्रीज हो रहा है, लोअर हो रहा है, तो ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स निकाल लो पहले। ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स क्या होगा, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, जैसे ऊपर कहा था ट्वेंटी हंड्रेड में से ट्वेंटी एट्टी परसेंट ऑफ एक्स जो कम होने के बाद रहेगा फोर्टी थाउजेंड, वैसे भी कर सकते थे। तो मैं थोड़ा इसको डिटेल में कर दे रहा हूँ। ट्वेंटी परसेंट ऑफ एक्स क्या होगा, twenty into x upon hundred, twenty one जा ट्वेंटी फाइव जा, एक्स अपॉन फाइव आ गया, यानी कि प्राइस में कितनी डिक्रीजिंग हुई, कितनी कमी हुई, एक्स थी, एक्स अपॉन फाइव रुपए कम हो गए। तो price of car is lower, तो प्राइस लोअर कितना कमी हो गई वो लिख लो, X upon five rupees हो गई। तो after decreasing twenty percent price, car का प्राइस क्या होगा, x था, x upon five कम हो गया तो कितना रह गया, x में से x upon five को हम माइनस कर दें। मान लो कोई चीज सौ रुपए की थी, ट्वेंटी रुपीज कम हो गई तो रह कितनी कॉस्ट गई, हंड्रेड, और जो कम हो गई माइनस कर दो, ट्वेंटी कम हो गई, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट्टी। तो ओरिजिनल प्राइस में से जितनी डिक्रीजिंग होगी उसको माइनस कर दें। ओके, लैंग्वेज लिखना चाहें लिख सकते हैं। After twenty percent decreasing and lower, एक ही बात होती है, decreasing in price, price of car will be कितनी होगी, ओरिजिनल थी x, x upon five कम हो गई तो इसको माइनस कर दें। x का मतलब x upon one, तो वन और फाइव का एल सी एम फाइव, वन का डिवाइड फाइव में फाइव टाइम्स, फाइव का मल्टीपल x में फाइव एक्स माइनस फाइव का डिवाइड फाइव में वन टाइम्स और one into x x, five x में से x separate करा तो four x upon five rupees ये कॉस्ट हो गई। अब ये कॉस्ट है आफ्टर डिक्रीजिंग, है ना, लिख रहा है after twenty percent decreasing price of car इतनी है। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन ये हमें दे रखा है कितनी हो गई थी, दोबारा पढ़ता हूं question, a price of a car is lower by twenty percent to forty thousand, यानी कि इसकी वैल्यू किसके इक्वल दे रखी है, फोर्टी थाउजेंड, तो ये इक्वल है फोर्टी थाउजेंड से। तो क्रॉस मल्टीपल करके हम x की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, forty thousand into five upon four, four से ये कैंसिल हो गया ten thousand times, ten thousand into five fifty thousand. तो कॉस्ट निकला ही, प्राइस निकला है, original price of car is, तो आंसर लिख दो, पहला आंसर तो ये आ गया, original price of car is rupee fifty thousand, ये तो आंसर हो गया। फिर इसमें पूछा था also find the reduction in price, reduction कितना हुआ, कमी कितनी हुई, फिफ्टी थाउजेंड था, कम होने के बाद हो गया फोर्टी थाउजेंड, तो कितना कम हो गया, फिफ्टी में से फोर्टी माइनस कर दें। वैसे तो ओरिजिनल बता सकते हो, ओरिजिनल है ना, ओरली कितना हो गया टेन थाउजेंड समझ में आ रहा है, लेकिन लिखेंगे कैसे, reduction in price, reduction in price, जो ओरिजिनल कॉस्ट थी वो थी फिफ्टी थाउजेंड निकल गई, माइनस कम होने के बाद जितनी हो गई वो है फोर्टी थाउजेंड दे रखा है क्वेश्चन में, तो ये कितना आ गया आंसर टेन थाउजेंड रुपीज रिडक्शन हुआ, ओरिजिनल कॉस्ट थी फिफ्टी थाउजेंड। तो आज के वीडियो में यही दो क्वेश्चन रहेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव, क्योंकि फोर में सिक्स पार्ट थे तो सिक्स क्वेश्चन एक तरीके से ही है ना। नेक्स्ट आगे के क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। मुझे उम्मीद है ये दोनों क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम है, कोई डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इसको दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आगे जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और वो वीडियो आपकी मिस नहीं होगी। इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करें, जिससे कि वो भी इसका फायदा उठा सकें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day.